नेचर लवर्स, आज हम आपको ऐसे प्लांट, ऐसे फूल दिखाने जा रहे हैं जो आपने सुने नहीं होंगे और सुने हैं तो देखे नहीं होंगे। ये देखिए, ये ऑर्किड की दुनिया है, ये ऑर्किड के फ्लावर्स हैं। ये इतने सुंदर फ्लावर होते हैं कि महीनों तक खिले रहते हैं और वैक्सी फ्लावर होते हैं, जिनको आप लगाएँगे तो दंग रह जाएँगे। ये देखिए, Phalaenopsis मॉथ ऑर्किड के नाम से जाना जाता है, इसे Phalaenopsis बोलते हैं। ये बहुत ही सुंदर प्लांट है। ये Phalaenopsis एमाबिलिस है, that is also moth orchid, इसको भी मॉथ ऑर्किड के नाम से जानते हैं। ये Grammatophyllum है। ये दो प्लांट जो आप देख रहे हैं लेफ्ट साइड में, ये Grammatophyllum है, ये Oncidium है, Oncidium को डांसिंग लेडी भी बोलते हैं। और ये Dendrobium बिजीबम के नाम से जाना जाता है। ये बहुत ही सुंदर प्लांट है। और ये देखिए, ये ग्राउंड ऑर्किड है जो ऊपर लेफ्ट साइड में रखे हुए ये ग्राउंड ऑर्किड है, क्योंकि ये अधिकतर जो है दूसरे प्लांट के ऊपर होते हैं। इन्हें एपीफाइट्स के नाम से अधिकतर लोग जानते हैं। ये एपीफाइट्स के रूप में ज़्यादा ग्रो होते हैं, दूसरे प्लांट के ऊपर होते हैं और उनसे चिपके रहते हैं, जिससे इन्हें कम लोग जानते हैं। ये Dendrobium के प्लांट है जिसमें गुच्छों में फूल आते हैं। ये भी Phalaenopsis विद ब्रॉड लीव्स जो आप देख रहे हैं, ये Phalaenopsis है और ये Cymbidium है। ये Cymbidium के प्लांट है। ये Cattleya है, ये बीच में जो आप देख रहे हैं ये Cattleya है, इसको Cattleya के नाम से जानते हैं। ये देखिए, ऊपर हमने दो कोमेलिना की भी स्पीसीज लगाई हैं, वो ऑर्किड से अलग है। और बाकी दो जो देख रहे हैं ऊपर लंबी पत्ती के, वो ग्राउंड ऑर्किड है। ये देखिए, ये Dendrobium एफिलम ऑर्किड है जो आप राइट साइड में देख रहे हैं। और ये Dendrobium की स्पीसीज हैं। ये देखिए, बहुत ही सुंदर प्लांट हैं। The orchids are found in tropical and sub tropical regions of the world. जहाँ पे वर्षाहारी वन होते हैं वहाँ पर होते हैं, जहाँ पे ठंड पड़ती है वहाँ पे होते हैं। तो ये आपको अल्पाइन रीजियन में जहाँ स्नोफॉल होता है वहाँ मिलेंगे, या जहाँ ह्यूमिडिटी ज़्यादा होती है वहाँ मिलते हैं। कुछ ऑर्किड्स माइको हेटेरोट्रॉफिक ऑर्किड्स होते हैं जो फंगस से मिलकर के एक्टोराइजा बनाते हैं, जो अल्पाइन रीजियन में होते हैं जहाँ स्नोफॉल होता है वहाँ पर मिलते हैं। और अगर आप ऑर्किड्स देखना चाहते हैं तो Arunachal Pradesh, Assam, Meghalaya, Sikkim, Deccan Plateau, Andaman and Nicobar Islands are rich in orchids, but the Himalayan zone is the richest in orchids and the high mountainous regions of India are good. ये एपीफिलम की स्पीसीज है। जब फ्लावर इसमें आएगा, फूल आएगा, तब इसको अच्छी तरह से आइडेंटिफाई किया जा सकता है।
फ्लावर आने के बाद ही ऑर्किड की अच्छी पहचान होती है, अदरवाइज इसको आइडेंटिफाई करना बड़ा मुश्किल हो जाता है। ये यहाँ पर हमारे एक दोस्त हैं जिनका नाम है डॉक्टर राकेश कुमार, जो फिजिक्स के हैं, उन्होंने ये लगाए हैं तो बहुत ही सुंदर हैं। ये देखिए, ये हमारे यहाँ लगे हुए हैं। ये भी कोमेलिना की स्पीसीज है, ये बहुत सुंदर है। ये देखिए, ये जो शुरू में लगे हैं बड़ी चौड़ी पत्तियों वाले Phalaenopsis हैं, और वो जो बड़े बड़े हैं वो वेंडा है। ये सात प्लांट वेंडा के लगे हुए हैं, वेंडा ऑर्किड्स हैं। वेंडा ऑर्किड्स में बहुत अच्छे फ्लावर आते हैं, गुच्छों में आते हैं। और ये जो आप देख रहे हैं Paphiopedilum है, Venus slipper, easy orchid to cultivate at home. घर में अगर आप लगाना चाहते हैं तो ये बहुत इजी है इसको ग्रो करना, और इसे वीनस स्लीपर भी बोलते हैं। ये देखिए, ये Oncidium है, डांसिंग लेडी के नाम से इसे अधिकतर जानते हैं। ये Phalaenopsis लोबाई जो आप देख रहे हैं, ये स्टिक जो लगी हुई है, जो बोर्ड सा लगा हुआ वुडन पार्ट जो है इसके ऊपर लगा है, ये Phalaenopsis लोबाई है। और ये Micropara रोस्ट्राटा, बीक्ड Micropara के नाम से इसे जानते हैं, तो बहुत ही बढ़िया फ्लावर इसमें आते हैं। ये है Dendrobium नोबाइल, ये अभी इसमें फ्लावर नहीं आ रहे हैं। ये देखिए, ये है Dendrobium नोबाइल, बहुत ही सुंदर है। ये हमारे फ्रेंड हैं डॉक्टर राकेश कुमार। ये Dendrobium ड्रैकोनिस है, तो Dendrobium ड्रैकोनिस में भी बहुत सुंदर फ्लावर आते हैं। ये कुछ प्लांट अभी ऐसे हैं जो समय समय पर फ्लावर देंगे, बहुत ही सुंदर प्लांट के फ्लावर होते हैं। Dendrobium फार्मेरी, फार्मर्स Dendrobium के नाम से इसे जाना जाता है। ये है Rhynchostylis caelestis, caelum means the sky, heavenly blue. जब इस पर फ्लावर आते हैं तो आकाश में जैसा कलर होता है उसी तरह के फ्लावर आते हैं, इसीलिए इसे जो है Rhynchostylis सिलेसिस बोलते हैं। ये Coelogyne है और यहाँ पर ये वेंडा की स्पीसीज कुछ लगी हैं वो ऊपर बीच में, और ये किनारे पर लगी हैं Dendrobium. ये Dendrobium के प्लांट हैं जो अभी फ्लावर देंगे, अभी मंगाए हैं ये बाहर से। ये देखिए, ये इस वक्त हाइबरनेशन में, सुप्तावस्था में है। ये है Cymbidium एलोइफोलियम, जो बीच में एक बड़ा गमला रखा है और एक छोटा गमला साइड में रखा है, इसी की राइट साइड में। ये Cymbidium है।
ये हैंगिंग प्लांट्स हैं, ऊपर लगे होते हैं। ये Oncidium है, डांसिंग लेडी ऑर्किड। ये बहुत ही सुंदर प्लांट अगर आप लगाना चाहते हैं तो ये हैं बहुत सुंदर। ये Cattleya ऑर्किड्स हैं। ये दो तीन प्लांट ऑर्किड्स जो दिखाई आपको दे रहे हैं Cattleya हैं। ये भी Cattleya के प्लांट हैं, दो बीच में कुछ बड़ी पत्ती के दिखाई दे रहे हैं। ये Cattleya है और Cattleya के पास में जो इधर राइट साइड में ये बड़ी पत्तियों वाला दिखाई दे रहा है, ये Coelogyne ऑर्किड्स है। India, Indonesia, China, Fiji island, Borneo, Sumatra आदि इस प्लेसेस पर ये ग्रो होता है। वहाँ पर आप अगर देखना चाहते हैं वहाँ मिल जाते हैं। तो ये प्लांट अभी बाहर से मंगाए क्योंकि यहाँ का सीजन उस तरह का नहीं है, लेकिन जो है इनको उस तरह का एटमॉस्फेयर दिया जा रहा है ताकि ये फ्लावर दे सकें। ये देखिए Dendrobium काराजंग, ये Dendrobium काराजंग है, अभी मंगाया है ये। ये देखिए इस पर टैग भी लगा हुआ है, बाहर से मंगाया। ऑनलाइन आजकल मिल जाते हैं, अगर आप इनको मंगाना चाहते हैं तो ऑनलाइन आपको मिल जाते हैं और आप ऑनलाइन इसको परचेज कर सकते हैं ऑर्किड्स को। बहुत सारे प्लांट ऑर्किड्स भी उसमें आते हैं जो आप कर सकते हैं। ये Cypripedium है, स्लीपर ऑर्किड। ये जो ऊपर लगे हुए हैं दीवार के पास जो लगे हुए हैं Cypripedium है, इन्हें स्लीपर ऑर्किड के नाम से भी जाना जाता है। ये भी Dendrobium, देखिए ये Dendrobium का प्लांट है। ये बहुत सुंदर फ्लावर देगा अपने टाइम पर, जब फ्लावर आएंगे तो बहुत ही सुंदर फूल इसमें से आते हैं। तो ये सारे प्लांट हमने लगाए हुए डिफरेंट टाइप्स के ऑर्किड्स हैं जो अलग-अलग जगह से मंगाए हुए हैं। मोस्टली माउंटेनस रीजन पे खूब होते हैं। ये Dendrobium एफिलम है, ये अभी छोटा प्लांट है जो आप देख रहे हैं, तो ये Dendrobium एफिलम है। और ये दूसरा प्लांट है, इसमें छोटे-छोटे फ्लावर आते हैं ब्लू कलर के। ये देखिए बड्स नीचे इसमें आने लग गई हैं। ये Gastrochilus ओब्लिक्वस है, तो इसमें अब फ्लावर शुरू हो जाएंगे, बड्स आने लग गई हैं, नन्ही नन्ही छोटी छोटी बड्स आनी शुरू हो गई हैं। तो ये प्लांट्स अगर आप चाहते हैं तो आप कलेक्शन इनका कर सकते हैं और छोटी सी जगह में आप बहुत सारे कई तरह के फूलों को ग्रो कर सकते हैं, जिनसे आपको अलग-अलग तरह के अलग-अलग सीजन में फूल मिलेंगे, फूल देंगे। ये ये Dendrobium पोलिसीमा है, Dendrobium येलो स्टार के नाम से इसे कॉमनली जानते हैं। जब इस पर फ्लावर आते हैं तो बिल्कुल ऐसे लगते हैं जैसे येलो येलो स्टार्स आपके पास हों।
तो इनको आप अगर ग्रो करना चाहते हैं तो इस तरह से आप रखिए। इन्हें जो है अगर आप प्लेन एरिया में हैं तो आप जो है इनको उस प्लेस में लगाइए जिसमें नॉर्थ साइड आपका जो होम है, घर है, वो खुला हो, क्योंकि अगर साउथ साइड से खुला होगा तो उसमें धूप ज़्यादा आती है और इनको ह्यूमिडिटी चाहिए और धूप कुछ कम चाहिए। ये Aerides ऑर्किड है, इसे कैट्स टेल ऑर्किड भी बोलते हैं। ये Aerides के प्लांट हैं। ये देखिए, ये वेंडा है बीच में जो लगे हैं और ये Dendrobium उधर लगे हुए हैं। ये देखिए, इसमें कुछ ऑर्किड जो हैं वो ऐसे भी होते हैं जिनमें खुशबू होती है। Maxillaria टेन्यूइफोलिया है, तो ये कोकोनट फ्रेगरेंस प्लांट भी बोला जाता है, इस नाम से जाना जाता है। ये देखिए कुछ फोटोग्राफ्स हैं, Vanda Phalaenopsis and Guarianthe plant के फोटोग्राफ्स हैं। Thanks a lot for watching complete video and if you like it please don't forget to subscribe and share my channel. Thank you.